नमस्कार किसान भाइयों, मैं आपका दोस्त कमल जाखड़ धमोरा। आज आपके लिए लेकर आए हैं गोभी की नर्सरी के बारे में। ये देखिए, हमने बेड बना रखे हैं ट्रैक्टर से ज़मीन को भुरभुरा करके, एरा कल्टी पिलाऊ मेच निकाल के फिर बेड बनाए हैं। और बेड में हमने क्या क्या डाला आपको बताते हैं। ये सिटी कंपोस्ट है जो शहर में बीज भंडार पे मिल जाती है। करीबन 180 से लेकर 200 रुपये का 50 केजी का कट्टा आता है। और एक बेड पे हमने 25 केजी सिटी कंपोस्ट डाला है और 2 केजी पोटाश डाला है। और उसके अलावा ये आपके सामने जो पाउडर है, घर पे कीड़े मकोड़े मारने के लिए काम में लेते हैं, कलरो फास्फोर्स 1.5 डीपी, ये हमने दो के जी लिया है जो सिटी कंपोस्ट में मिला के डाला है। और उसके बाद में हमने ये बेड पे देखिए कैसे नर्सरी तैयार करते हैं। ये जो पन्नी डाली है इसके बारे में बताते हैं। ये हमने इनको चेरी बोलते हैं हमारी भाषा में, बेड के ऊपर। ये देखिए अंगुली से लकीर निकाल रखी है और इनके अंदर बीज डाल रखा है। ये आपके सामने गोभी का बीज है और ये अंगुली से कैसे ये देखिए लाइन खींच रहे हैं, इस लाइन के अंदर इस बीज को डाल देंगे। डालने के बाद में ये जो आपको बीज दिख रहा है ना, ये बीज ऐसे हाथ से, ये देखिए हाथ से मिलाने के बाद में ये मिट्टी में ढक गया है। मिट्टी में ढकने के बाद में हम इसमें पानी चला देंगे। पानी चलाकर हम इसको कम से कम दो घंटे पानी चलाएंगे फोगर से। ये देखिए हमने फोगर काम में ले रखा है, ये आपके सामने दिख रहा है, ये फोगर है। फोगर से नर्सरी के तैयार करते हैं। अच्छा, ये पन्नी जो मैंने डाल रखी है, ये पन्नी बताता हूँ। जैसे पानी दे देंगे, पानी देने के बाद में ऐसे ढक देंगे इनको। इन दो बेडों में पानी चला दिया था फोगर से। ऐसे ढकने के बाद में मैंने तीन रोज़ या चार रोज़ बाद में इसको अलग करूँगा। नमी बनी रहेगी, उसी नमी से पौध है वो फुटान कर लेगी, उगाव कर लेगी। और चार रोज़ बाद में इसको मैं अलग कर दूंगा। अलग करने के बाद में पन्नी यहीं रखूँगा, क्योंकि जैसे मुझे महसूस होगा कि बारिश आने वाली है तो बारिश से बचाव के लिए वापसी ढक दूंगा। जितनी देर बारिश गिरेगी उतनी देर ढकी रखूँगा। जैसे ही बारिश खुल जाएगी तो मैं इनको खोल दूंगा, बारिश बंद हो जाएगी तो मैं इनको खोल दूंगा। खोलने के बाद में बाहर के वातावरण से पौध तैयार हो जाएगी। आज 30 अगस्त का समय है और मैं इसको ट्रांसप्लांट करूँगा 25 सितंबर को, यानी कि 25 दिन बाद में ये पौध तैयार हो जाएगी। और आपको बताता हूँ कौन कौन सा बीज लिया है मैंने। ये आपके सामने बीज पड़ा है, मैंने दो हेक्टर के लिए बता दिया कि दो किलो दो सौ ग्राम बीज लिया है मैंने। और कंपनियां दिखाता हूँ आपको।
ये क्लाउज कंपनी की रिम्मी है। ये रिम्मी साठ दिन लेती है, साठ से पैंसठ दिन ट्रांसप्लांट करने के बाद में। ट्रांसप्लांट करने के बाद में साठ से पैंसठ दिन लेती है। ये स्नो वाइट है, ये लेती है अस्सी दिन। ये कंपनी का नाम आपको ऊपर दिख रहा है, न्यूजीविड, ठीक है। और ये सिजेंटा की सुभाषनी सुभाषनी है जो अस्सी दिन का समय लेती है ट्रांसप्लांट करने के बाद में, और अस्सी दिन में ये मार्केट में आ जाती है। और इसी का सिजेंटा का सुभाषनी प्लस है, ये आपको दिख रहा है सुभाषनी प्लस, ये समय लेता है पैंसठ से सत्तर दिन पहले आ जाती है। और ये पत्ता गोभी की नर्सरी है की हमने सेमीनीस का सूर्या और सेमीनीस की डायमंड। सूर्या का मजबूत गट्ठा और इसका वजन करीबन 700 से एक किलो के लगभग, और इसका डायमंड एक्सप्रेस का है एक के जी सवा के जी के लगभग। ये समय ज़्यादा लेता है, ये समय कम लेता है, यानी ये ढाई महीने लेगा, ढाई सॉरी ढाई से तीन महीने लगभग सत्तर अस्सी दिन के लगभग, और ये लेगा नब्बे और सौ दिन के लगभग। और आपको बताते हैं, फोगर से पानी देंगे समय समय पर, एक रोज छोड़ के, क्योंकि फोगर से पानी कम लगता है। और इसको बारिश से बचा के रखना है पौध को। बारिश ज़्यादा होती है तो पौध लगभग ख़त्म हो जाती है, लगभग ख़त्म हो जाती है। बारिश मानती नहीं, गोभी होती है बिगर बारिश के मौसम की, इसलिए हम देखते हैं अगेती जो गोभी करते हैं वो बीज बहुत ज़्यादा लगता है उसमें। एक बार तो नर्सरी करते हैं तब ख़त्म हो जाता है, फिर कहीं खेतों में पानी भर जाता है तब लगता है। अभी हम इसमें पानी चलाकर इसको ढक देंगे, जिस तरीके से दोनों बेड ढक रखे हैं। चार रोज़ बाद में उतारूंगा, आपको बता दिया। और मेरे लायक कोई सेवा हो तो कमेंट्स कर दीजिएगा, मैं जवाब दे दूंगा, ऐसी बात नहीं है जवाब नहीं देता, देता हूँ। और आपको बता दिया है, इस तरीके से आप नर्सरी करो और नर्सरी 25 दिन के अंदर तैयार हो जाएगी। ज़रूरत पड़े तो इसमें और खुराक मत दूंगा, सिर्फ सिटी कंपोस्ट दूंगा और एक जीवामृत का घोल बना रखा है उसका इस पर छिड़काव कर दूंगा एक या दो बारी। धन्यवाद किसान भाइयों।